रामगढ़ में बी एस पी चुनाव जीत रहा है, ये हमको पूरा रिपोर्ट है। और वहाँ बी जे पी से लड़ाई है। नीतीश एक फैक्टर खिलाफ का फैक्टर था और चिराग भी एक फैक्टर बन गए थे, इसलिए उसमें तेजस्वी का सीट आ गया। हाँ, राजपूत लोग वोट देता है, राजपूत लोग वोट नहीं देता है। राजपूत लोग का वोट चला जाता है बी जे पी में या जदयू में, वो आर जे डी को वोट कहाँ मिलता है?
मानते हैं कि ओसामा हिना साहब कोई फैक्टर नहीं है।
आ, वहाँ भी हिना और ना ना ये सब कोई फैक्टर नहीं है। जब अभी तो वो तो जन्म ले रहा है और उस जन्म में अभी इतना जल्दी तो पैदा करेगा नहीं। तो वहाँ माले और भाजपा का संघर्ष है, वहाँ तीसरा कोई संघर्ष में नहीं है।
नमस्कार, the India top देख रहे हैं, मैं हूँ आपके साथ बिरजू सिंह। झारखंड में दूसरे चरण के लिए आज वोटिंग हो रही है। झारखंड की खूब चर्चा हो रही है कि भाई झारखंड में किसकी सरकार बनेगी। महाराष्ट्र में भी चुनाव है, लेकिन अधिक चर्चा झारखंड की हो रही है। हेमंत सोरेन, आर जे डी, कांग्रेस और दूसरी ओर चिराग पासवान की पार्टी और सुदेश महतो भारतीय जनता पार्टी मैदान में है। लेकिन उसके साथ साथ चर्चा Bihar के उपचुनाव की भी खूब हो रही है। क्योंकि Bihar है और राजनीति पर चर्चा देश भर में ना हो ऐसा संभव नहीं है। मेरे साथ पूर्व सांसद बी एस पी नेता Sadhu Yadav हैं, चर्चा करेंगे झारखंड पर। लेकिन उससे पहले हम लोग सोच रहे हैं कि भाई Bihar को लेकर क्या आकलन है। Bihar में चार सीटों पर जो उपचुनाव हुए, वोटिंग हुए तेरह तारीख को, उसको लेकर क्या देख रहे हैं कि भाई आर जे डी हो, भारतीय जनता पार्टी हो, जनता दल यू हो, कौन कहाँ पर मजबूत है, कमजोर है?
रामगढ़ में बी एस पी चुनाव जीत रहा है, ये हमको पूरा रिपोर्ट है। और वहाँ बी जे पी से लड़ाई है, वहाँ बी जे पी और बसपा का लड़ाई रामगढ़ में चल रहा है, बी जे पी बसपा।
बी जे पी बसपा
और वहाँ तीसरा नंबर का पार्टी आर जे डी है। यहाँ इमामगंज में वहाँ लड़ाई आर जे डी और ये जीतनराम मांझी का है, वहाँ आर जे डी जीतेगा या जीतनराम मांझी जीतेगा। और बेलागंज का जो इस सिचुएशन है तो वहाँ भी लड़ाई टसल है।
टफ है वहाँ,
हाँ, वहाँ भी टसल है, जदयू और आर जे डी का वहाँ टसल है। तो ये हो गया। और चौथा जो सीट है तरारी, तो वहाँ माले और भाजपा का संघर्ष है, वहाँ तीसरा कोई संघर्ष में नहीं है।
तरारी।
माले जीत जाए या भाजपा जीत जाए।
एक सवाल ये भी होता है, चूंकि आपने कहा कि भाई बेलागंज वहाँ पे लड़ाई टफ है, लेकिन देखा जाए तो आर जे डी का वो गढ़ रहा है। सुरेंद्र यादव लगातार वहाँ से चुनाव जीतते रहे, चौंतीस साल रहे हैं, बावजूद भी लगता है कि आर जे डी के केला में इस बार सेंधमारी जनता दल यू कर रही है।
देखिए, वहाँ वोट का बंटवारा जो है दोनों जादव फैमिली है, मनोरमा भी यादव है और सुरेंद्र यादव का लड़का भी यादव है। तो सवाल है कि यादव वोट डिवाइड होगा, यादव वोट डिवाइड होगा तो कहना मुश्किल है कि आर जे डी जीतेगा, कहना मुश्किल है।
मुश्किल है।
हम्म।
लेकिन एक फैक्टर कहा गया कि भाई मुसलमान नाराज थे, हिना साहब, ओसामा की एंट्री हुई, वो फैक्टर वहां दिखा नहीं, मुसलमान जनसुराज के साथ चले गए।
ना ना ना, वहाँ वहाँ जन सुराज का सवाल नहीं है। देखिए, फिर यही आप लोग गलत पैदा करते हैं। वहाँ जो भी मुस्लिम उम्मीदवार है, अमजद, जिसका नाम अमजद, अमजद का अपना कुछ पैकेट है, उसी पैकेट को अब उसको अब जन सुराज नाम से लड़ रहा है, लेकिन उसका पैकेट है, जन सुराज का नहीं है।
अमजद, हाँ हाँ, अच्छा, अहमद साहब का वोट है उनके साथ गया।
हाँ हाँ, अमजद का ही अपना एक पैकेट है, चूँकि वो कई बार से चुनाव लड़ते आए हैं, वहाँ लगातार वो चुनाव लड़ रहे हैं, तो उनका एक पैकेट है। ये जन सुराज वगैरह का कोई पैकेट नहीं है।
हाँ,
अभी तो वो तो जन्म ले रहा है और उस जन्म में अभी इतना जल्दी तो पैदा करेगा नहीं।
लेकिन आर जे डी को आप बहुत अच्छे जानते हैं, आर जे डी में रहे भी हैं। मुस्लिम और यादव गठजोड़ की चर्चा हर बार होती है, लगता नहीं कि बेलागंज में मुस्लिम यादव गठजोड़ टूट गया, हिना साहब उतरी बावजूद भी मुसलमान जो है आर जे डी के साथ नहीं चल पाए, जो उम्मीद है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, वहाँ हिना कोई फैक्टर नहीं है। हिना हो या जो भी लोग हों, वहाँ कोई फैक्टर नहीं है। वहाँ देखिए, अमजद का अपना पॉकेट है, वो अपना पॉकेट का जो भी वोट होगा उनको मिलेगा, बात समझ गए ना। लेकिन उसमें कहीं जन सुराज का कोई मतलब नहीं रह गया है।
मानते हैं कि ओसामा हिना साहब कोई फैक्टर नहीं है,
आ, वहाँ भी हिना और ना ना ये सब कोई फैक्टर नहीं है। जब मतलब अब अब आप ही कह रहे हैं कि वहाँ अमजद जो है वोट ले लिया, मैंने आप कह रहे हैं ना कि वोट ले लिया है, तो वोट ले लिया है तो कई बार से चुनाव लगातार अमजद वहाँ लड़ते आया है, तो उसका अपना पॉकेट हो सकता है, उसमें कहीं दूसरे का कोई पॉकेट नहीं है ना।
मिला है, दिखा है, माहौल दिख रहा था, कोई पॉकेट नहीं है। एक सवाल हम ये ले लेते हैं, चूँकि आपने रामगढ़ का जिक्र किया और रामगढ़ से आपकी पार्टी चुनाव भी लड़ रही है, और हम जब गए वहाँ पे तो माहौल दिखा है कि भाई बी एस पी काफ़ी मजबूत आ, है। जगदानंद सिंह का इलाका एक तरह से कहा जाता है कि जगदा बाबू वहाँ जिसको चाहते हैं उसको चुनाव जिता देते हैं, लेकिन इस बार अपने बेटे को चुनाव नहीं जिता पाएंगे।
नहीं नहीं नहीं, देखिए, जगता बाबू उनका कोई वोट वगैरह नहीं है। वो जो भी वोट है आर जे डी का वोट है, यादवों और पिछड़ा बैकवर्डों का जो भी वोट मिलता है लालटेन के नाम पर, वे वोट है। राजपूत लोग वोट देते कहाँ हैं? कहाँ राजपूत लोग वोट देता है? राजपूत लोग वोट नहीं देता है। राजपूत लोग का वोट चला जाता है बी जे पी में या जदयू में। वो आर जे डी को वोट कहाँ मिलता है?
आर जे डी को नहीं मिलता है, रामगढ़ में नहीं मिलता है,
ना, वोट नहीं मिलता है वोट रामगढ़ में। आरजे आर जे डी का वोट जो है उसको मिल जाता है कैंडिडेट को, लेकिन वो कैंडिडेट के जाति का वोट नहीं मिलता है, नहीं मिलता।
कैंडिडेट जाति का वोट नहीं मिलता है। ये एक चर्चा अभी कर लेते हैं भाई। झारखंड आज अंतिम दिन वोटिंग हो रही है झारखंड में। हेमंत सोरेन, Tejashwi Yadav Bihar से गए, पप्पू यादव गए, चिराग पासवान एन डी ए के लिए कर रहे थे, जनता दल यू के भी नेता लगे हुए थे। लगता है कह रहा भाजपा करेगी इस बार सरकार वहां पे बन रही है एन डी ए गठबंधन की।
नहीं देखिए, वहाँ फैक्टर जो है वहाँ हेमंत का जो फैक्टर है वो लागू हुआ है, जनता में विश्वास। और बीजेपी तो मेहनत कर रही है, लेकिन हेमंत का एक मैया सम्मान योजना जो है उसने कारगर साबित हुआ है।
सम्मान योजना, हाँ।
हर घर में वो योजना पहुंच गया है, कोई ऐसा घर नहीं है झारखंड का जो वो योजना नहीं पहुंचा है, इसलिए वे फैक्टर जो है काम कर रहा है।
एक अंतिम सवाल ले लेते हैं, हम चाहेंगे खुलकर आप जवाब दीजिए, चूंकि आप Bihar की राजनीति को बहुत अच्छे से जानते हैं। लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी मुख्यमंत्री बनी तो एक बड़ा गठजोड़ दिख रहा था। आज की तारीख में Tejashwi Yadav कैंडिडेट है, नेता प्रतिपक्ष है, लेकिन लोकसभा चुनाव को देख लिया जाए तो सीमांचल के क्षेत्र में जो नुकसान हुआ, पप्पू यादव खड़े हो गए, उनके साथ लोग चले गए, लगता है कि भाई ये परिस्थिति अगर रही तो तेजस्वी के लिए एक बड़ा संकट पच्चीस में रहेगा।
देखिए, अभी लोकसभा का चुनाव हुआ, उसमें एक सौ बयालीस सीटों पर बीजेपी और जेडीयू गठबंधन का असेंबली सेगमेंट में जीता है।
जीता है
तो अगर ये लोग अगर इसको भुला करके अगर कहीं काम कर रहे होंगे तब तो नुकसान होगा, अगर जान के काम कर रहे होंगे तो फिर बेनिफिट में रहेंगे।
तो आखिर करना क्या चाहिए लोगों को?
करना चाहिए ये लोगों को, अपना मेलजोल बढ़ाना चाहिए जनता से।
हाँ, जनता से लगता है जनता से कनेक्शन Tejashwi Yadav का नहीं रहा है।
हाँ, अब वो भाषण देता है और फील्ड में जाता है, जनता जमा हो जाती है और देखने के लिए, बहुत सुनने के लिए भी, उसको वोट में कन्वर्ट नहीं कर पा रहा है। तो अब पीछे जो जो सीट आया था तो वो नीतीश एक फैक्टर था, नीतीश नीतीश एक फैक्टर खिलाफ का फैक्टर था और चिराग भी एक फैक्टर बन गए थे, इसलिए उसमें तेजस्वी का सीट आ गया था।
चिराग भी उस समय दिखे थे, इस बार इस बार नहीं आएगा क्या?
आ, ये आदत में ये परिवर्तन ये लोग का भी नहीं हो रहा है। जब कुछ सीट आता है ना तो अहंकार हो जाती है, तो इसी कारण से ये लोग नुकसान में जा रहे हैं।
हाँ, लगता है कि अहंकार होगा Tejashwi Yadav को।
हाँ, अहंकार है, अहंकार है, अहंकार नहीं रहता तो ये नौबत थोड़ी आती।
हाँ, मामा चाहते हैं कि अहंकार खत्म हो जाए, तेजस्वी सीएम बन जाए।
जो कोई भी आदमी, हम हो या कोई हो, अहंकार पालेगा तो जाएगा।
हाँ हाँ,
हाँ।
तो चलिए, Sadhu Yadav थे, विस्तार से Bihar के चार विधानसभा सीटों पर जो उपचुनाव हुआ उसको लेकर भी चर्चा हुई और चर्चा अधिक हो रही है उन सीटों पर जहां आरजेडी का गढ़ कहा था, आरजेडी का किला, लेकिन उस बार उस किले में लड़ाई जो है काफ़ी क्लोज हो चुका है, चाहे वो रामगढ़ हो या फिर बेलागंज हो। जगदानंद सिंह अपना किला बचा पाएंगे नहीं बचा पाएंगे, बीएसपी काफ़ी मजबूत है, बीएसपी की तरफ से उन्होंने कहा कि भाई बीएसपी वहाँ पर चुनाव जीत रही है, आरजेडी तीसरे नंबर पर है। बहरहाल आगे जब परिणाम आएंगे तो सब कुछ आपको पता चल जाएगा, लेकिन अब तक जो परिस्थिति बनी है उसमें हूबहू लगभग तस्वीर यही दिख रही है। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।